क्या हाल है दोस्तों, मैं हूँ विकास तोमर, आपके अपने ट्रस्टवर्दी चैनल पे आज फिर से आ गए हैं डे नंबर ट्वेल्व लेकर, ठीक है। डे नंबर ट्वेल्व है टॉप टेन एमसीक्यूज जो रोज हम लोग करते हैं, डे नंबर ट्वेल्व, ठीक। इक्कीस जून से हमारा क्रैश कोर्स चालू हो रहा है, उसके लिए आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन पे दिए हुए नंबर को देखते हुए, और टेस्ट सीरीज भी हमारे अलग से चल रही है, ठीक, दोनों ही साथ साथ चलेंगी, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन पे आ गए हैं हम लोग। देखिए पहला क्वेश्चन जो है इकोनॉमी से है, और यहाँ पे जैसे कि डे नंबर इलेवन में था हमारा लिबरलाइजेशन, उदारीकरण, यहाँ पे प्राइवेटाइजेशन से बात हो रही है, निजीकरण को लेकर। तो मोडस ऑपरेंडी आप लोग पता है, आप लोग को जो है अपना स्क्रीन को पॉज करना है, क्वेश्चन अटेम्प्ट करना और फिर मेरा एक्सप्लेनेशन सुनना है। देखिए यहाँ पे जो आंसर है वो क्या है, वो है सी। दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। सरकार का सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों को सीधे बेच देना, ये भी प्राइवेटाइजेशन की बात करता है। और दूसरा है कि सरकार का सार्वजनिक कंपनियों के स्वामित्व और प्रबंधन से बाहर होना, यानी कि when government comes out of the ownership and management of the public sector companies, यानी कि इसको क्या बोलते हैं, डिसइन्वेस्टमेंट भी बोलते हैं, ठीक है। इसको भी, इसमें भी प्राइवेटाइजेशन कहा जाता है। इसमें आपका क्या है कि सरकार का इक्यावन परसेंट के बराबर रहता है, मतलब इससे कम भी हो सकता है, लेकिन जो है इससे इसके बराबर होगा, ठीक। जैसे सौ परसेंट था तो कम करते करते जो इक्यावन परसेंट तक भी है, तो सरकार जो है प्राइवेटाइजेशन तो कर ही रही है, ठीक। यहाँ पे क्या है कि उनचास या उससे कम परसेंट का सरकार का वो हो जाएगा पोर्शन शेयरिंग, तो उसको जो है प्राइवेटाइजेशन बोलेंगे। यहाँ पे एक्सप्लेनेशन आप पढ़ सकते हैं, ठीक। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। क्वेश्चन नंबर टू जो है आपका आर्ट एंड कल्चर से है, मुगल स्कूल ऑफ पेंटिंग से रिलेटेड यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं। आप लोग को बताना है कि इसमें से सही स्टेटमेंट कौन सा है और कौन सा गलत है। तो देखिए यहाँ पे जो आंसर है वो है आपका वन और टू, यानी कि बी। यहाँ पे हमजानामा जो है, ठीक, वो एक रिफाइंड वर्जन है तूतीनामा का, बिल्कुल सही है। तूतीनामा जो है वो पहला वर्ग कहा जाता है मुगल स्कूल का माना जाता है, सही है। लेकिन यहाँ पे जो एक चीज़ है कि the use of decorated margin, जैसे कि यहाँ पे आप बॉर्डर देख रहे हो ना, डेकोरेटेड टाइप से है, वैसे ही इनके भी उसमें था पेंटिंग्स में, ये शाहजहाँ द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। नहीं, देखिए अगर आपको याद करने का एक तरीका बताऊँ तो शाहजहाँ जो थे वो आर्किटेक्चर के लिए मशहूर थे, ठीक, जैसे कि ताजमहल हो गया, रेड फोर्ट भी इन्होंने फिर से बनवाया था, पंचमहल और वो सब। और जहांगीर जो थे वो पेंटिंग के लिए मशहूर थे, ठीक। इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू का यहाँ पे आपका कुछ एक्सप्लेनेशन है, पढ़ सकते हैं आप लोग। क्वेश्चन नंबर थ्री जो है इसमें भी एक ट्रिक बताऊंगा, कुछ स्टेटमेंट इन्वायरमेंट से रिलेटेड ये पूछा गया, यहाँ पे करेक्ट आपको बताना, और इसका सही आंसर जो है वो क्या है, वो है आपका सी। देखिए दो और तीन सही है यहाँ पे स्टेटमेंट, पहला वाला गलत है। प्रोजेक्ट हाथी जो था वो चौरानवे नहीं बानवे में स्टार्ट हुआ था, और बानवे में ही आपका जो है अर्थ समिट भी हुआ था, ठीक। अर्थ समिट भी आपका कब हुआ था, बानवे में। तो इसको ऐसे याद कर सकते हैं, E for earth summit, E for elephant project, और दोनों बानवे में हुए नाइनटीन नाइन्टी टू में। और नाइनटीन नाइन्टी टू का जो अर्थ समिट हुआ था इसमें तीन जो है चीज़ें बड़े इंटरनेशनल ऑर्गेनाइज जो इन्वायरमेंट से संबंधित है वो निकल के आए थे। एक था सीबीडी यानी कि कन्वेंशन ऑफ बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, ठीक। दूसरा था यूएनएफसीसी क्लाइमेट चेंज वाला, और तीसरा था U N F U N C C D combating desertification ठीक कन्वेंशन ऑन कॉम्बैटिंग डेजर्टिफिकेशन ये याद रखिएगा, पूछ सकता है, ठीक है। इसको जो है नाइनटीन नाइन्टी टू में चालू किया गया था प्रोजेक्ट एलिफेंट को। क्वेश्चन नंबर फोर पे हम लोग आ गए हैं और यहाँ पे कुछ संबंधित क्वेश्चन है आपके प्रोजेक्ट टाइगर और इन्वायरमेंट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है, तो यहाँ पे आपको करेक्ट बताना है इसका सही आंसर कौन सा होगा। इसका सही आंसर होगा आपका बी। देखिए थर्ड स्टेटमेंट सही है और दूसरा जो और जो है आपका पहला स्टेटमेंट गलत है। क्यों? क्योंकि 29 जून को नहीं, 29 जुलाई को जो है इंटरनेशनल टाइगर डे मनाया जाता है। इलीगल हंटिंग जो है सिर्फ रीजन नहीं है नंबर जो टाइगर के डिक्रीज हुए हैं, बल्कि आपके ह्यूमन एनिमल कन्फ्लिक्ट और फूड स्कार्सिटी, मतलब कि इनके ये प्रिडेटर है टाइगर तो इनका जो प्रे होता है, prey P E R E Y, वो कम हो जाने की वजह से होता है और भी ये डिक्रीज हुए नंबर। और मोगली महोत्सव जो है मध्य प्रदेश में मनाया जाता है। मध्य प्रदेश हमारा टाइगर स्टेट भी चुना गया है अभी जो लास्ट टाइगर सेंसस हुआ था। सबसे ज़्यादा टाइगर आप कहाँ पे हो गए? मध्य प्रदेश में। दूसरे नंबर पे कहाँ पे? कर्नाटका में। तीसरे नंबर पे कहाँ पे है? आप लोग को बताना है, ठीक। पांचवा क्वेश्चन जो है आपका साइंस ज्योग्राफी मिक्स्ड है, आप लोग को ये बताना है। इसमें एक बढ़िया मैं आपको एक्सप्लेनेशन भी दूंगा। तो इसका सही आंसर जो है वो यहाँ पे क्या हो जाएगा? वन टू थ्री। इसमें यहाँ पे ये पूछा गया है कि क्या चक्र होता है वाटर साइकिल में, वाटर साइकिल में क्या चक्र होता है? वाटर साइकिल और नाइट्रोजन साइकिल हो गया आपका, कार्बन साइकिल हो गया, ये सब किसमें आते हैं? बायो जियो केमिकल साइकिल में आते हैं, बायो जियो केमिकल साइकिल में आते हैं, ठीक। तो इसमें जो है वाटर साइकिल में सबसे पहले ट्रांसपीरेशन या फिर इवापोरेशन होता है। ट्रांसपीरेशन जब पेड़ों से जो वाटर वेपर निकलता है उसको ट्रांसपीरेशन बोलते हैं। और उसके बाद जो है पहले इवापोरेशन हुआ, ठीक, और उसके बाद जो है फिर जब ये हवा ऊपर उठती है जिसमें जो है वाटर वेपर है, मॉइस्चर है, तो उसमें से लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन जो है वो रिलीज होती है। फिर उसके बाद जब आपका यहाँ पे एटमॉस्फेयर में हाइग्रोस्कोपिक, हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई जब अगर मिल जाते हैं, ये छोटे छोटे कण होते हैं, ठीक, तो क्या होता है कि पानी जो है वाटर वेपर जो है इन पे कंडेंस हो जाता है, मिल जाता है, जिससे क्या बनता है, क्लाउड्स बनते हैं। पूरी एक एक चीज़ समझिए। और क्लाउड्स में जब ज़्यादा पानी एकदम आपस में वाटर वेपर मिलकर और ये सब ज़्यादा हो जाते हैं तो ग्रेविटी की वजह से जब पानी नीचे गिरता है तो उसको क्या बोलते हैं, प्रेसिपिटेशन बोलते हैं। प्रेसिपिटेशन में रेनफॉल भी हो सकती है, स्नोफॉल भी हो सकती है, स्लीट और ग्लेज टाइप से भी हो सकती है, ठीक। क्वेश्चन समझ में आ गया ना पूरा आपको जो है ज्योग्राफी का, क्लाइमेटोलॉजी का बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ गए हम लोग। यहाँ पे नेशनल एंथम को जो है इस गाने के लिए हम कंपल नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये तीन स्टेटमेंट दिए, आप लोग को बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है। देखिए तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं इसमें, ठीक है। और इसमें जो पहला स्टेटमेंट कहा गया है कि हाँ राइट टू, जैसे right to freedom of speech and expression, जो आपकी अपनी अपनी अभिव्यक्ति की आज़ादी है, उसकी वजह से आप ये नहीं कह सकते कि या तुमको गाना ही पड़ेगा नेशनल एंथम, ठीक। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि जो आपका ये right to freedom of conscience, practice, propagation और ये रिलीजन, ये आर्टिकल नंबर 25 में दे रखा है और ये आर्टिकल नंबर 19 में दे रखा है, ठीक। तो इसकी वजह से भी आप जो है आपको फ्रीडम है कि आप गाएं या ना गाएं नेशनल एंथम को। और तीसरा स्टेटमेंट है, इसमें कुछ लोगों को हो सकती है doubt, there is no provision obliging anyone to sing the national anthem, मतलब राष्ट्र, राष्ट्रगीत गाने के लिए किसी को बाध्य करने का कोई विधिक उपबंध नहीं है। देखिए एक हमारा है प्रिवेंशन ऑफ इंसल्ट और टू नेशनल ऑनर एक्ट 1971, prevention of insult to national honour act 1971, इसमें यह कहा गया है कि किसी को गाने से रोकने के लिए तो है, लेकिन गाना पड़ेगा ये चीज़ नहीं कही गई, तो इसलिए तीसरा स्टेटमेंट भी सही हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ जाते हैं। यहाँ पे प्लांट, यहाँ पे प्लांट की जो इवोल्यूशन है, ठीक, प्लांट की जो इवोल्यूशन है उससे कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं। आप लोगों को बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है और इसमें जो आपका स्टेटमेंट जो ऑप्शन है वो सही होगा, वो होगा बी। देखिए यहाँ पे नॉट करेक्ट पूछा गया, आप लोगों ने इस चीज़ को ध्यान दिया, नॉट करेक्ट पूछा गया है। तो तीसरा स्टेटमेंट जो है कि प्रोसेस ऑफ सिलेक्शन और प्रोसेस ऑफ आइसोलेशन जो होता है वो तो प्रोसेस ऑफ इवोल्यूशन के ही पार्ट है ऑफ स्पीशीज का, ठीक, ये तो सही स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट है evolution of plant varies with time and not region, नहीं नहीं, रीजन चेंज होगा तब भी प्लांट का जो इवोल्यूशन है वो चेंज हो जाएगा। अगर मान लीजिए कम वर्षा वाली जगह पे अगर आप ऐसे प्लांट को ले जाओ जो ज़्यादा वर्षा वाली जगह का है, तो वो अपनी पत्तियां पतली करके और कुछ करके जो है ट्रांसपिरेशन से बचने की कोशिश करेगा। इसी तरीके से दूसरा कहा गया है कि inherited quantities of qualities of offspring do not get modified further by the environmental condition during the growth growth phase. मतलब कोई ऐसी इनहेरिटेंस जो होती है, जैसे कि माता पिता जो उनके बच्चों में जो भी क्वालिटीज़ जाती हैं, अगर एनवायरमेंटल कंडीशन चेंज भी कर दो तब भी वो जो है आपकी मॉडिफाई नहीं होती हैं, ऐसा नहीं है मॉडिफाई हो जाती हैं। और चौथा स्टेटमेंट जो है एग्जाम्पल से समझते हैं कि कोई भी स्पेसीज हो, कोई कुछ हो, उसको किसी भी रीजन में आप डाल दो तो वो चेंज नहीं होगी। अगर आप इसको देखें तो बियर यानी कि भालू जो होता है वो पोलर एरियाज में देखो तो सफ़ेद रंग का होता है, और आपका ट्रॉपिकल टेम्परेट एरियाज में जो होता है ब्राउन ब्राउन रंग का होता है, और थोड़ा और लेटीट्यूड अगर नीचे आओगे आप इक्वेटर करीब तो काला भी होता है। तो ये सब कुछ चेंजेस क्यों हो रहे हैं अलग अलग जगह पे अलग अलग उसके लिए, ठीक। तो इसी तरीके से यहाँ पे इसका कुछ इन्फॉर्मेशन दे रखी है, आप लोग देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एट ये आपका आ गया बुद्धा से रिलेटेड। कल वाला बुद्धा वाला क्वेश्चन कैसा लगा था आप लोगों को, जो बुद्धिस्ट काउंसिल से था, बढ़िया था ना। तो यहाँ पे भी जो है बुद्धा से रिलेटेड कोई स्टेटमेंट दे रखे हैं चार, और आप लोग को बताना है कि इनमें से कौन कौन से करेक्ट हैं। तो इसका सही आंसर जो है वो हो जाएगा आपका ए, यानी कि पहला स्टेटमेंट जो है कि ज्ञान प्राप्ति के बाद मतलब इनलाइटनमेंट बुद्ध ने प्रथम वर्ष वर्षा काल सारनाथ में व्यतीत किया, बिल्कुल सही है। और यहीं पे इन्होंने क्या दिया था, अपना पहला सरमन दिया था, ठीक।
तो जिसको बोलते हैं कि व्हील जो है चालू हो गया था, यही बोलते हैं ना। बुद्ध को अजात शत्रु ने वेणुवन विहार दान दिया था। अजात शत्रु ने नहीं, बिंबिसार। बिंबिसार अजात शत्रु के कौन थे, जरा आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। और एक जो है ट्रिक है यहाँ पे, ए के ए के, जो चार काउंसिल हुई थी, पहले वाले को अजात शत्रु ने, दूसरे वाले को काल अशोक ने, फिर अशोक ने और फिर कनिष्क ने, इस इन लोग को जो है इनकी इन राजाओं के अंतर्गत ये काउंसिल्स हुई थी। ठीक है, ट्रिक सही लगी। The monastery named Jetavana donated by merchant Sudatta to Buddha, ये सही स्टेटमेंट है, ये रट लीजिएगा। The Buddha allowed to entry, ये वुमेन की जो एंट्री थी वो चन्ना के कहने पे नहीं, आनंद के कहने पे करी गई थी। और ऐसा कहते हैं कि इसकी वजह से जो संघ थे मोनेस्ट्री यूनिवर्सिटी, उसका डाउनफॉल भी हो गया था। ठीक, यहाँ पे ये कुछ इन्फॉर्मेशन है, आप लोग देख लीजिएगा पॉज करके। क्वेश्चन नंबर नाइन में तुगलक, मिडिवल हिस्ट्री से कुछ ओरिजिन ऑफ तुगलक से कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, आप लोग को बताना है कि इसमें से कौन सा आंसर सही है। और इसका आंसर जो सही है, करेक्ट पूछा है, वो है बी। देखिए यहाँ पे टू थ्री फोर सही है, पहला वाला गलत है। तुगलक सुल्तान का व्यक्तिगत नाम ना होकर जातीय था, बल्कि ऐसा नहीं है, तुगलक जो है सुल्तान का नाम था, यही गलत है इस वाले में। बाकी जो है इनकी वो बताया गया है कि तुगलक, इब्न बतूता ने बताया था, इब्न बतूता एक गाने में भी था, आपने सुना होगा। Tughlaq belong to Karana dynasty, Karana dynasty से थे आपके तुगलक, ठीक है। और ये जो है इंटरमीडिएट तुर्किस्तान और जो सिंध है उसके माउंटेनियस रीजन के बीच में थे। मार्को पोलो ने बताया था कि ये मिक्स्ड रेस थे, मिक्स्ड रेस मतलब फादर के साइड से तातर और मदर के साइड से इंडियन थे, ठीक है। और तुगलक जो थे ये तारीख ए रशीदी में तुगलकों को चगताई, चगताई मंगोल कहा गया है, एकदम सही स्टेटमेंट है। क्वेश्चन नंबर टेन पे आ जाते हैं, ये थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आप लोग पॉज करके पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन पे आ गए, यहाँ पे तमिल लिटरेचर से कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे आप लोगों को दी गई हैं, चार स्टेटमेंट दिए गए हैं और सही नॉट करेक्ट पूछा गया है, ठीक। कौन सा स्टेटमेंट आपको इसमें से जो ऑप्शन है वो सही है बताइए आप लोग। देखिए यहाँ पे सी मतलब तीसरा स्टेटमेंट जो है वो गलत है, इलादी नहीं जो कुरल था उसको बाइबल बोला जाता है तमिल लिटरेचर का। इसी तरीके से तोलका पीएम जो होता है, तोलका पीएम उसको ग्रामर की ट्रीटीज बोला जाता है, ग्रामर की ट्रीटीज बोला जाता है तमिल भाषा का, ठीक, तमिल लिटरेचर का। बाकी सारे स्टेटमेंट जो है, परिपदल जो है फर्स्ट म्यूजिक कलेक्शन था तमिल लिटरेचर का, और ब्रेवरी आर्ट चेरा रूलर्स की बताई गई थी पदित्रा पत्तू में, और जो है happiness is found in the voice of the beloved and virtue in the is found in the generous heart, ये जो है नन नुमनी कर देख के इसमें किया गया था। इस तरीके से हमारे दस क्वेश्चन यहाँ पे पूरे होते हैं आज के। और आप लोग कैसा लगता है जरूर बताइएगा। जो बेस्ट जो कमेंट करेगा उसका कमेंट में जो है जिक्र अगले वीडियो में जरूर लूंगा, ठीक। आप लोग इस नंबर पे ज्वाइन कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा क्रैश को इक्कीस जून से चालू होने वाला है, ठीक। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट जरूर करिए आंसर्स का। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है।